कि एक वार सब फिर सभी विध्यार्तियों का एडियू पथाचारी क्लासेट के ऑनलाइन प्रेटफोन पर में योगें रहार दिख स्वागा तो अभी नदन करता हूं तो जल्दी से प्यारे विध्यार्तिया आ जाईएगा पहले तो मैं आफी माफी चाहूंगा कि देरी संजु जी वेरी गूड इबनिंग शबबास जैहो जी वेरी गूड इबनिंग चलो हम बात करते हैं सिद्धे हमारे प्रशनों पर वोईस वगर अच्छे से आ रही कि जल्दी से बता दीजिएगा इसके बाद हमारी बात करने वाले तो जल्दी से एक बास सेर कर दो सारे के सारे ताकि सभी विद्यारति आजाये आर्टी जी बिल्कुल सर आ रहे हो या कोई फाल तुब आत ना करें अच्छा जी बिल्कुल आच चुके हैं मनिशा सैनी जी बिलकुल नमस्कार गबतार नीजी वह सबको बॉस अच्छे से आ रही है प्रसांट जी राधे राधे चलो अब बात करते हैं हमारे प्रश्णों की तो पहला प्रश्ण क्या है आपका जल्दी से देख लीजेगा यहां पर प्रश्ण क्या है आपका यह रहा आपका पहला प्रश्ण गोसुंडी जो अभी लेक है यह किस भासा में है लिखा गया है यह पूछा आपसे इसकी भासा पू चुके हैं यहाँ पर लेकिन क्या चक्कर रहे और कहां गये तो यहां पर हम बात करते हैं कौन सी क्लास का क्या है बही चलो एक किमध कोई गलत वैस्टर नहीं हो गई चलो जी कि अच्छा रिपलाई नहीं दिया थोड़ा सा टाइम नहीं मिला प्रसान जी बिल्कुल आपका रिपलाई मिल जाएगा ये इसकी भासा है या जैसे कि संजेसर ने कहा option two यानि कि संस्क्रत इसकी भासा है सही है टाइपिंग मिश्टेक क्या हुआ घोशुंड अच्छा अरे वाई शाब कोई बात नहीं समझ जाया करो मनिशा जी बिल्कुल तो धान रखना इस अभिलेक है वह किस भासा में संस्क्रत भ प्रसान जी यहां पर बात करें हम कि इसके अंदर जो उल्लिक आपको मिलता है वो किसके बारे में मिलता है तो आपको अच्छे से पता होगा भागबत भागबत जो धर्म है इसके बारे में इसके अंदर आपको देखने को मिलता है अगर और मैं बात करो यहां पर तो जो ब प्रताओ इस अभिले को सर्पत्म किसके द्वारा पढ़ा गया था किसके द्वारा पढ़ा गया तो जल्दे से आंसर आप लोगों कि आने चीह यहां पर शाबस कर्रेक्ट आंसर क्या होगा जी जल्दे से आंसर आप लोगों कि आने चीह कि जो घोसुंडी सिला लेक है इसको स सबसे पहले पढ़ा किसने था अभी लेको सोरी बेटने सम्रदाय का प्रथम परमान यहीं से प्राप्त होता है बिल्कुल जी ऑप्सन दो जी अच्छा ओप्सन दे यहां पर भी अरे घुसुन्डी सिलाले को पढ़ेने का सरे किसे जाता है बिल्कुल यह चित्तोड का है बिल भंडार करके द्वारा चलो जी चलो अगला प्रेश्ण हमारा यहां से क्या है अगला प्रेश्ण आपका पूछा गया है यहां से कि किसे सिलाल एक में चोहानों को बत्स गोस्त्रियक के ब्रहामन कहा गया है किसे सिलाले की अंदर कहा गया है तो जल्दी से चिपका तो यहा आता है और जल्दी से रहातो भी सियर तो आप करोगी कहें बिना वैसे में कहता है यह आप लोगों से इनिया आपकी सारी समय जाये थी वो शॉँल्ब कर दी अब कुछ जो प्रेशर था मेरे पर यहीं लगातार बात करेंगे इनिगे आपके जो तो तरह हो इस्टिरी टापिक्स लेंगे जो जोग्रफी वाले वह जोग्रफी के लेंगे अच्छा जी हाँ वहीं तो शाबास करेक्ट अंसर रोजाएगा आपका बंडार करके दौरा आप बात करें किस लालेक को चोहानों को बत्स गोत्री की ब्रहमन कहा गया है तो बिजोल के जो चोहां थे सांबर बै अजमिर के जो चोहां थे उनके बारे में आपको यहां से जानकारी मिलती है वहीं मैं बात करो रणगपूर प्रसस्ती की तो जल्दी स्यांसर करेंगे रणगपूर प्रसस्ती के बारे में किसकी जानकारी मिलती है वहीं चिर्वे का सिलाले के आप तो क्या मिलता है आप लोगों को किसी byक्ति के बारे मिया फिर राजाओं के बारे मिफिhorse उसके जो कारी थे अच्छ विसेस बाते थी उनके बारे में यहां पर आपको जानकारी मिलती है वहीं बात करें चिर्वे के सिला लेकी तो चिर्वे के सिला लेकी अंदर जो आपका प्रारंबिक मेवार था यानि कि मेवार के जो प्रारंबिक राजाएं थे उनके बारे में जानकारी मिलती है मेवार के कि प्रारंबिक रांगां के बारे में स्रंगी रिसी के बारे में किसका बहुत यहां पर जान कर आपको शाइब कं करते कि इस लड़की को समझाओ आप चुपचा पढ़ लीजिए का पॉलिटी की क्लास बता दीजिए कब से होगी पॉलिटी की क्लास में जल्दी डिसाइड किया जाएगा आपका अभी समय बता दूंगा भी मैं आपको घबराओ मत सारे टॉपिक्स के लियर करूँगा जो बादा किया है आप लोगों से वह नहीं छोड़ूँगा आपके बादों को चाहिए कैसे भी करा हूं में पॉलिटी आपकी हो जाएगी जो टॉपिक्स बच रहे हैं या कहीं तक हम पहुंच चुके हैं चलो आजाओ अगला प्रस्म क्या है हमारा की कौन सा मंदोर के प्रत कर्टी आला भी लेग जल्दी से बताओ कर्रेक्ट अंसर यहां से क्या होगा शाबास सभी क्या आने ऐँख है यहां से शाबस भी जब पुराबी लिग कि सी आंसर आरा क्या आला जल्दी बताईएगा कि कौन सा मंदोर के प्रतिहारों के इतियास की जानकर यह आपको अगर बात करें जोदपुर के कहां के जोदपुर के सा सकते इनके बारे में आपको जानकारी मिलती है मंदौर कहां पर है तो जोदपुर के अंदर है तो जोदपुर के जो प्रतियासा सक है इनके बारे में यहां पर आपको जानकारी मिल जाती है ठीक है वहीं हम बात करें बात करें जो बीजापूर कहां का जल्दी से बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा यहां से चलो जी बात करते हैं अगले प्रेश्ण कि शाब बास वेरी गुड अगला प्रेश्ण हमारा की निम लिकित में से एक लिंग सिला लेक जो 1428 मिस्वी में मिला था या फिर निकाला गया था खोजा गया था इसका लेखा कौन था एक लिंग सिला लेक का लेखा का नाम आपको यहां से बताना है तो जल्दी से करेंगे अरे भाई पड़लो मैं घोर विरजगार विध्यारती हो शाब बास कप्तान स तो पैक होता है यह पहत्चान गए बावुजी चलो जल्दी से आनसर करो सभी करेक्ट आंसर यहां पर आने चाहें आप लोगों के संझी पिलकुल कुम जिल्कलाह करना पना कुम Pvd यहां पर कर रहे हैं रना कुम एक लिंग सिला ने लेकखक कुमबा क्या आंसर कर रोह आप चलो जी बात कर ले अगले प्रश्ण की अगला प्रश्ण क्या है हमारा अगला प्रश्ण की कौन सा मेवार राजी का सिख्खा नहीं है यहां पर जो सिख्खे दिखाई दे रहे हैं इनमें से कौन सा मेवार राजी का सिख्खा नहीं है शाबास कर्रेक्ट आंसर दोर जल्दि शाबास ट्रेंग सर्माजी लेकिन अगर नहीं दिया आंसर तो भी आपको कुछ punishment मिलेगा ठीक है punishment क्या होगा वो तब बताऊंगा शौरों बताऊंगे आप answer पक्ता है कि सर करेक्ट आंसर देंगे हम तो चलो जी जल्दी से बताओ डोडिया आप लोगों ने नहीं पड़ा प्रशन को नहीं पड़ा आप लोगों ने आप लोगों ने नहीं पड़ा प्रशन को कि कौन सा इन में से सिक्का है जो मेबार का मेबार राजिका नहीं है तो रामसाही की हम बात करें तो रामसाही कहां का है आपके जैसल मेर का है कहां का है आपके जैसल मेर का है आई बात कहां से समझ में अब क्या करेक्ट आंसर करोगे तो आपका क्या होगा करेक्ट आंसर इन में से कोई सभी नहीं है सभी नहीं है यहां पर कोई साभी नहीं है बेबार राजिका यहां से आगई बात समझ यानि कि इसे साबित होता है कि आप लोगों का क्लास के अंदर धान नहीं है नहीं है नहीं है ना लिलू लिया और लिलू साही ललू साही सिक्कों का जो निर्मान ही कहां पर होता है यह ललू साही क्या है जल्दी से देंगे ठीक है यह ललू तो नहीं होगा साइद डबू बबू कुछ साही होता है ना लू लिया ललू साही जो सिक्कहन का निर्मान कहां होता है आपके सब्सक्राइब कर रहा है चलो जी जल्दी से आंसर करेंगे शाबस जोदपूर और भी जो धना शाबस का रिक्ट आंसर क्या होगा सर मेरा पेपर रद्ध हो गया करीना वहरवा जी तो कोई बात नहीं हब हो गया तो उसका कुछ कर नहीं सकते तयारी कंट्यून्यू रखें चलो जी तो यहां से जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा लल चाहे तो लिल्लू लिया के दो डबुसाई के दो यह दोनों ही जो सिक्किये को निर्मान है वो कहां पर होता है जोदपूर के सिक्के जारी हुए जिने कहा जाता है अरे क्या कहा जाता है जल्दी से बताओ करेक्ट आंसर और आप लोगों ने तो क्लास को सेर नहीं की है ना चलो मैंने कर दी थी क्या आपके ग्रूप सुने चलो जल्दी से बताओ करेक्ट आंसर यहां से क्या होगा शाबास करेक्ट कैसे करोगे है ना आप तो यह एत्ती वाचिंग करनी है आपको और तो कुछ करना ही नहीं है यहां से वेरी कुट चलो जी हम पहुंचा देते हैं आपकी यहां पर टेलीग्राम चैनल तक और जो भी आपके पास सोशल मीडिया जहें उन पर आप लोग जल्दी से सेयर कर दें अब तो नहीं रोज कर दें ठीक है अब तो चुपचा पढ़ाई करेंगे चलो जी आज आओं यहां से कि अकवर की चित्तलगर्ण विजय के उपरान जो मेवार है इसमें मुगल सासकों के सिक्के जारी हुए जिने क्या कहा जाता है तो इनको कौन सा का जाता है सिक्का बनार भी क्या है भाइया से दिनार तो कई देसों की मुदा है और उस समय किर्ट आं सरॉफ के जाएगा चलो अगला प्रेश्ञ क्या है समझ गया श्याबास चलो जी अगला प्रेशन क्याएगी राब साही सिकों का संबंद किस राजी से है अभी तो हमने पढ़ा था राब साही सिकों का संबंद किस से होगा करॉली से होगा भरतपुर से होगा अलवर से होगा या फिर किस से होगा दौलपुर से होगा सभी के करेक्ट आंसर यहां पर चांदी का चांदी का शाहा आलम चांदी का क्या चलता है यहां पर चांदी का साहा आलम ठीक है कहां पर भरतपुर के अंदर चांदी का साहा आलम वहीं में बात करूं किसकी बात करूं में धौलपुर की में बात करूं तो धौलपुर के अंदर चलता है कौन सा बहिया तमंच भूंसर चलता है तमंचा जाता है अब हुक आपका करोली बचा तो करोली के Vai ँर रहे हैमर चलो अच्छा ाब को नोट नोटress क्लीश अनतर करेक्ट अंसर नहीं हो जाएगा आपका चलू जी जल्दी से करेंगे गए करेक्ट आंसर हाँ जी सबसे प्राचें सिलालेख कौन सा से प्राचें जो अबका होगा यह तो चीर्वा का कशिरवा का। ठीक है 12ati 93 का है फ़ी की बात भाहा 오늘 बड़नाला की बात करें बढ़नाला सिलालेख कस बनली का होगा फर्णाला हो कई बता रहे वर्नाला का होगा कर्रेक्ट आंसर यहां से क्या होगा बर्नाला हो जाएगा आपका गंगधार और बढ़ली तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा यहां से तो करेक्ट आंसर होगा आपका होने को तो कौन सा हो जाएगा बढ़ली हो जाएगा जो कुछ 443 है ठीक है 443 इसा पूर्व है जबकि हम बात करें इसकी गंघ्धार की बात करें तो गंघ्धार आपका पढ़ जाता है कब लगवा गंधंधार पढ़ता है आपका कंद्विनर का ध्याल करना वर नाला का 243 के आसपास पढ़ता है कुछ इस वी में पढ़ता है ये यह भी ISоры के अंदर है लेकिन आपका जो कौन सा बढ़ लिका है उन 443 इसा पूर्व मिलेगा आपको ठीक है करेक्ट आंसर हो जाएगा यहां से कौन सा आपका तो आपको पता होगा आपको पता होगा अपनेरी किस काल की है चलो जी खुस्भू मोदी जी और यहां से जल्दी से आने चीए आप सभी क्या अंसर शाबस एक ही बार में बिलकुल करेक्ट आंसर तो आभा नेरी से आपको पता लग गया होगा कि आभा नेरी और जो राजोर गड़ है इस जो आपको यह मिलेंगे कलात्मक बैबाब कौन से काल के मिलेंगे गुजर प्रत प्रतिहार वास्तु सेलिका नहीं है अच्छे से पढ़ना है और फिर आंसर करना है कि निम्ली कितमे से कौन सा मंदिर है जो गुजर प्रतिहार वास्तु का वास्तु सेलिका नहीं है तो सभी का यहां से करेक्ट आंसर आना चीए कौन सा होगा गुजर प्रतिहार किराडू क का शौमिश्वर मंदिर ओशिया का सूर्य मंदिर गौठ मांगलोग का दधी मती माता का मंदिर और वहीं चार चौमा का सिभ मंदिर का रेक्ट आंसर यहां से क्या होगा very good पकड़ गए सुनीता जी संजु जी करीना जी पूजा जी करेक्ट आंसर हो जाएगा भाहिक इस कौन से काल का है जल्दी से बताओ अरे ये गुप्त काल का है किसका ही गुप्त काल का ध्यान रख लेना करेक्ट आंसर यहां से कौन सा हो जाएगा आपका option 4 correct answer हो जाएगा चलो जी शाब बासकप्तान साब का answer भी आ गया very good गुप्त काल का है ये द्यान रख लेना चलो जी बात करते हैं अगले प्रश्ण की तो अगला प्रश्ण क्या है आपका कि राजस्तान में भूमिज सैली का सबसे पुराना मंदिर कौन सा है राजस्तान के अंदर जो भूमिज सैली है उसका सबसे पुराना मंदिर यहाँ पर आपको ढूड़ना है भूमिज सैली का पाली का सेवाडी जैन मंदिर है रामगड का वंडदेवरा है मेलाल का महालेश्यवर मंदिर है या फिर डूंगरपुर का सौमनात मंदिर है तो जल्दी से चिपका दीजीगा यहां पर करेक्ट आंसर अब यहां से यही बाते हमें ध्यान नहीं रखनी आपको यह भी ध्यान रखना है अगर बाई चांस पूछ ले कि स्रीवाली का जैन मंदिर कहां पर पड़ता है कि जिले कैनल के अंदर है और वहीं बात करो में किसी सौमनात मंदिर की यह कहां पर है डूंगरपुर के अंदर अब पूछा था भूमी सहली का कौन सा सबसे पुराना है तो गलत हो गार करेक्ट आंसर यहां से कौन सा हो जाईगा अपका वहां से आपका पालिका सेवाली हुए जेन सब्सक्राइब.. पाली के अंदर और कर्णी माता का मंदिर तो कौन नी जानता देशनों को बीकानिर के अंदर तो जल्दी से करो आंसर शापा सभी यह बताएंगे भ्रह्मा का फिर मुर्गा कौन बनेगा अरे फिर मुर्गा कौन बनेगा अरे मुर्गा तो बनना चीना तभी तो क्लास में मज जाएगा करेक्ट आंसर यहां से क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा भ्रह्मा मंदिर पुस्त्व करके अंदर है इसको राष्टी महत्व का घुशित किया गया है चलो जी कि अगला प्रश्णी क्या है हमारा यहां से मनीशा जी बिल्कुष शाबस कर्रेक्ट आंसर हो जाएगा आपका अगला प्रश्ण देल वाड़ा आबू के निकट मंदिर परिशर में मंदिरों की कुल सख्या कितनी है तो मंदिरों की कुल सख्या कितनी हम तो कई वार तो अब भी आंसर गलत करोगी कितने मंदीर शाबाद जल्द इसे चिपका दो आंसर कर्रेक्ट आंसर यहां से पांच किसने बोला पांच है किसने बुला एसे इसको थोड़ी गलत करेंगे ऐसे कहने से आप तोम बच्चे थोड़ी रहें अब तो हम पता है न क्या हो गया राजस्थान के किस जिले में राजस्थान के जैन मंदिर इस्तित है राजस्थान के किस जिले में राजस्थान के जैन मंदिर है जैन मंदिर का मिलेंगा आपको भीलवान के अंदर ना बबबना हनमानगट के अंदर क्या पता सिरोई के अंदर देख लो जल्दी से टॉक के जीए तो भाई बहुत intelligent हो गए है ना चलो जी बेलकोश Psal tuck यांदिसान की कॉन सा जिला सिसके एंदर मंदर मिलते हैं उठ्यान मंदर मिल जाते हैं जी हमाउंट बूश और कूर चलें के अंदर जो तेजपाल जी का मंदिर है उसी को हम क्या भी बोलते हैं लूनव साही भी बोलते हैं वो है वो किस तीर्थकर को समर्पित है आधी नात को है पाशर नात को है नेमी नात को है या फिर महावी श्वामी को समर्पित है नेमी नात को है शाबास वेरी गूड वेरी ग जलना है चलो जल्दी से बताओ कर्रेक्ट आंसर हो जाएगा आपका नयमी नाजी का मंदिर यहां से अगला प्रश्ण क्या है आपका अगला प्रश्ण की लोक देपता मली नाजी का मंदिर कहां पर है यहां पर चार जो दगे दे रखिए इने में से बताना है कि लोक देपता जालोर के अंदर बहाई साब चारो ही जगे कोई ना कोई किसी ना किसी का तो मंदिर है चारो ही जगे किराया आप दो तो आज रात डूख को मंदिर है लोग तो Mother तिलवाड़ा बाड़ मेरे के अंदर किसका मंदिर है तिलवाड़ा बाड़ मेरे के अंदर इनी का तो मंदिर है मलीनाज जी का ही तो अगली बात करूं में यहां पर नगला जहाज यहां पर भी है क्या किसी का यहां पर भी है क्या अरे ग्वालो के ग्वालो के कोई थी क्या नायवाई देव और टेंगपारख यहां पर ठीक किसका है देव बाबा का पता है ना अप लोगों को अगला पड़ादिया मैंने आपको ये सरी चीजिए चलो जी वहीं हाँ लूनी नदी के किनारे यह तो चलो यह साईयू बाबा थोड़ी है भाई सब्सक्राइब यह साथू गाउं कर लेना इसको साथू गाउं के जंदर जालोर के अंदर किसी का है क्या अरे किसका है आपको अच्छे से पता होगा बीर फट्ता जी का ध्यान देना यहां से बीर फट्ता जी बीर फट्ता जी का है वहीं में बात करो यहां पर पंचोटा गाउं पंचोटा गाउं किसका है बहिए यहां पर मली नाथ आ गया तो यहां पर कौन सा नाथ आ जाएगा अरे तली नाथ आ जाएगा कौन सा आ जाएगा अरे तली में रखनी हैं क्या-क्या बाते challenging मैं अगर मली रात पुछे तो कहा पर है तिलवाडगा बाड मेर के अंदर है वहीं आप से पूछे देव भावा तो इनका नगला जहाज भरतपूर के अंदर है वहीं आप से पूछे बीर फता जी तो साथ हुगाओ जालोर के अंदर है और वहीं आपसे पूछ ले तलिनाज जी तो इनका है पच्छोटा गाओं जालोर के अंदर तो चारो पांचो चीजे हैं वह आपको यहां से ध्यान रख नहीं है कोई सी भी पूछी जा सकती है तो करेक्ट आंसर यहां से क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन की अनंतर पढ़े तो ढांदर काहा प्रेश्य अचिपकाद के अंदर जाएगत के ऑंदर अंबी का मात इया चित टोड में कहा पर देखा आपने बाड़ुली वालो पहले यह बताओ मुझे करीना जी शारे के सारे मुर्गे बन जाओ जल्दी से जाके जो जगत कर रहे हैं न वो जगत कर रहे हैं वो मुर्गे बनो चीक है क्यों सभी तो आप डी आंसर शाबास सी आंसर जगत उद्धैपुर अरे करेक्ट आंसर होगा आपका जगत उद्धैपुर ही ठीक है अ अगला प्रेश्ण किया है से अगला प्रेश्ण चेह सब्सक्राइब करेंगला प्रेश्ण कि जहन मंदिर नहीं पर आते है पर जैपूर जमयर के अंदर बाड़ लुकों सोच समझ के बनाएंगे आप लोगों के लिए तक आप लोगों का थोड़ा अमीना बानू जी इनको डी कि आइए पिर तो ठीक है सबस्सजिए कि अगला प्रेश्टन क्या है आपका कि अगर आप से पूछले कि भारत के किस राजीत जो का संग्राले कहा जाता है कोई खणीजों के भंडास सबसे जादा कहा पर मिलता है राजीस्थान के अंदर तो तो करेक्ट आंसर यहां से फोर आंसर आपका हो जाएगा चलो जी बात करते हैं यहां से अगले प्रेशन की तो अगला प्रेशन आपका क्या है यहां से अगला प्रेशन आपका की राजस्तान में पाया जाने वाला कौन सा खनीजी भारत में इसे खनीज उत्पादन में पूर कुछ अबस कपतान बाबुस्य टी तरी अंसरमा सभी का करेक्ट होगा किसका वो लेश्टोण नाईज ठीक ऑफ्सटर एश हो जाएगा आपका ड्रेक्ड अंसर हो जाएगा चलो जी अग्ला प्रस्टन कहा है राजस्तान में भारत में निम्ले में से किसका सबसे बड़ा उत् तर क्या होगा आपका थूरा सजुमोट कम कर दो कि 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 चलो जी चल्दी से देंगे अगले यहाँ पर राजस्तान भारत में सबसे बड़ा उत्पादक किसका है तो सबसे ज़्यादा जो उत्पादन करता है वो सीशा और जस्ता का करता है कि करेक्ट आंसर यहाँ से क्या हो जाएगा चलो जी चलो अब देखते हैं अगला प्रेशन की यहां से यह रहा आपका अगला प कि इसका संयूग तो क्रम है किसका है ongcl इंबं भारत सरकार का OIL जो आपकी कंपनी इन की बात कर रहा है यहां पर hpcl की बात कर रहा है special यह फिर सरकार यह फिर hpcl और राज़तान सरकार तो पंच वद्रा बाडबिर की जब भी बात करें तो को क्या ध्यान में रखना है किस कंपनी के साथ यहां पर समझे राजस्तान और फ्पीस ए अरे रहां बिल्कुष्य बस करेक्ट हरे चोड़ के साथ कर रखा है का चलोगी हां 25 25 स्का इस ही के अंदर है चलोगी आगला परशन के का है के कौन सा खनीज संगाना के मदान- autres वाल चेतर में निकलता है तो से सिंगाना सिंगाना का कहा पर आपके जुंजुनू के अंदर जुझुनू किसके लिए प्रसिद या जल्दी से बता तो çaößर यहां से अंफले क्ष narrative यह siete खनी जायका निकलता faith तो कौन सा निकलता भाईया जून जून वे तो मिलता ही क्या है ताबा तो यह इसे भी क्या निकलेगा ताबा इसमें सोचने की बिल्कुल भी ज़रत नहीं नविना जी ने फिर भी गलत कर दिया अच्छा कॉपर लिखा था क्या फिर ठीक है मैं सोचा सी लिखाया आपने सोड़ी दे रिखें आपको जिंक्र और मेगनशिय म घरल घर सर जल्डी से वैदी जिस एक Gi ke शबस सिंगल राज ची क sav भाफ पी के आगे आगे अब 238 जल्डी से करेक्ट अंसर करेंगे यहां से करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा कौन सा उप्षन यहां से तो प्रश्व जाएगा आपका यह वाला चलो ची अगला प्रेश्ण क्या है यह अगला प्रेश्ण आपका की सीसा इवं जस्ता गलाई सरह एक जा रहा है तो अब इस्ता चाहां पर देवारी के अंदर आपके वहसलाना जैपूर के अंदर फिर कोटा लाई आफे देवारी के अंदर पर अच्छे से पता है कहां पर देवारी के अंदर शाब बगा जावास कि आधान आया है कि termo जाएक हे चलो जी अगरा प्रपुछन का है कि निमीं लिखित में से राजस्तान का कौन सा जिला मैईडि मैगनीज bornankind के लिए प्रसेद्ध कौन सा होगा सब से ज्याधा कहां पर मिलता राजस्थान के वह अंदर मिलता है और मैंनीज के से तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहां से option to correct answer हो जाएगा जब भी बाता है खनीजों की खनीज आपको पूरे याद है कि कौन सा खनीज किस जिले के अंदर सीधा सा प्रशनिक किया जाता है और ऐसी क्लास से अब हम रखा करेंगे कि फिक्स जो टॉपिक हो कि वहां स कि क्लास रहेगी चार से सढय हिंदी की क्लास रहेगी लगत्त टाथ और वहीछे के बात करें से साथ जो आपकी रहेगी नहीं तीट रहेगी लगत्त Born जो LDC वाले विद्यारती हैं उनको भी फाइदा मिल सके क्योंकि LDC बालों के लिए भी ये दोनों ही क्लासे वड़ी होने वाली है तो यहां से ज्यान रखेंगे और लगातार आठ से नौ इसके बाद जैसे कि हम इस्टिक जी के कंटिन्यू कर रहे हैं इनी के अंदर साथ के साथ में प्रद्ट तो करते ही रहेंगे सारे सब्जेक्ट की यानि चाहे हम हिस्टिक की बात कर ले आट और कल्चर की कर लें आप पॉलिटी की बात कर लें सारे ही टॉपिक कवर कर ये जाएंगे 8-9 के अंदर और साथ के साथ में आप लोगों के लिए इस पेशल क्या रहने वाला है कि इस क्लास के अंदर कोई ऐसा टॉपिक लेंगे 10 मिनट का आप के लिए कि 10 मिनट के अंदर वो जो इस्टेटिक जी के बाला पॉर्ट्चन रहता कि यहां से इसके रहता के अंदर कुछ प्रकार से हम लेंगे उसकी चट्चा वहीं पर करेंगे अब आ जाईएगा आप यहां पर कि राजस्तान में देश का कितना प्रतिशत फैलसफार जो भंडार है राजस्तान के अंदर पूछा यहां से कि कितना फैलसफार मिलता है राजस्तान के अंदर तो जल्दी से चिपका अब आंसर की भी बात कर लें शाठ के साथ में, शाब बास कितने प्रतिशत आर्ती, गुपता जी, वेरी गुड, सुरेंद्री जी, करेक्ट आंसर आपका यहाँ से हो जाएगा, कितना प्रतिशत मिलता है, 6 आंसर प्रतिशत मिलता है, राजस्थान के अंदर, चलो, आगे आपका औक छलो जी क्आपस्षिति को अंगला प्रश्षिति आपका यह Seb आपका यह तो अगला प्रश्षिति आपका यह तो सारे विढ़ादी जो अगला इवेंट है उसके अंदर सामिल होंगे सब relação कि सभी यहां पर दिख रहे वहां पर भी मुझे देखने चीए है अगला प्रश्ण कि ग्राम पंचयत की अद्जक्च सरपंच का जो चुनाब होता है वो किसके द्दौारा किया जाता है ग्राम के ज़ेत की द्दौारा प्रत्यक्च निर्वाचन की द्दौारा या पिर बहुत सारे तो गाओं वालों को तो अच्छे से पता है और बहुत इंट्रेस्ट आप работать लेते उससरपंच के क कि चुनान से चुनाप कौन करते हैं आप ही लोग करते हैं जानी कि जिनका नाम कहां पर है उस गाउं की मतडाता सुची में हैं वहीं लोग चुनते हैं यहां पर किसे को सर पंच को वैरी गुड शाबाद विसाल जी एसके मैंजी आर्टी जी पूझा जी करेक करें विसाल जी त्रिया अंसर कर रहे हैं हैं पर गाउं के तो यहां पर हम लोग बात करें यहां से तो धान गाऑं के सभी लोग करेंगे। जिनका ग्राम पंचया छेत के अंर जो पंजिकरत मद्दाता सुची है उसके अंदर नाम होगा उनी के द्वारा सरपंच बनाया जाएगा सर जी आप राम राम का जवाब भी नहीं देते अरे नवीनाय जी बिल्कुस सभी के जवाब देता हूं में जैसे मुझे कमेंट्स होता है तो यहां से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका option to correct answer हो जाएगा चलो जी पूछना पहले प्रश्ण प्रद्ध्यान देना अच्छे से कि संसद हुई आपकी विधान सभा हुई और सिस्थानी जो स्वैसासने यह जो संस्ता है इनकी चिनावों का जो जिलाइस तरपर कौन नियंत्रण एबम क्या करता है प्रबंधन करता है आपका संभागी आयुक क्या कह दो आपका जिला कलेक्टर जो जिला कलेक्टर है वहीं उसी के अंडर में होता है सारा काम ठीक है राजी का या फिर उसे जिले का करेक्ट आंसर क्या हो जागा जिला इस तरपर जो होता है कारी नियंत्रण एबम प्रबंधन का जो काम करता है पूरी जिले का वो खु पास चलो जी अग्ला प्रश्ण यहांसे आपका क्या है कि कौन सा कथन यहां पर सत्य है यहां। आपको जी उप्रोक सभी दे दियाँ तो सो समझकर आंसर करना प्रश्ण क्या कह रहा है कि कौन साकतन से जिला इस तरपर भूराजस के मुलियांकन और का रन का कारिया चलften अधिकारे करता हैं और का मुख्य कौन होता है सब सीधे कैलेटर की नीची कारी करता है है तो जल्दी से बताएंगी शाबास कर्रेक्ट आंसर क्या होगा एक गलत है त्रियंग बाबुजी कह रहें एक गलत है शाबास फिर तो मैं अच्छे वूर से अच्छे क्या कहरा है पहला कतान पड़ जिला इस्तर पर भूराजस्प के मुल्लंकन और origin क pants coffee 1965 का जो कारी और जिला इस्तर पर हम बात करें तो शाबास यहां पर बात करें दो धान देना जिला इस्तर पर कोण करेगा आपका जिला कवरेक्ट करेंगा मुल्लंकर कढ़ेंक्त और बमाइस कारी इसका करेगा qya करेगा सभी यहाँ पर लिखना चिये था उसको यहाँ पर लिखना स्मझ में चलो जी आगला क्या है आपका कि जिला दीर जब राज़स बोशूली का कारी करता है जब राजस बशुली का कारी करता है तो उसे क्या कहते हैं यानि कि एक तरह से बशुली का काम खुद नहीं करता वो लेकिन आता उसी के अंदर है जब जिलादीस क्या करता है राजस बशुली का जब काम करता है तब वो क्या कहलाएगा यह प्रशन आप से पूछ सब्सक्राइब करूद राजिषी के यहां से प्रषिन के अनुसार बैसे यह काम उस करवाते हैं नीचे के काम चलो अगरा प्रश्न क्या है यहां से अगला बात करें जैसे हम बात करें सची वाले का मुख्या कौन होता है तो उसी प्रकारी यहां पर क्या होगा संभाग को आभी आयुक्त अंसर आपका इहां से कौन सा हो जाएगा उप्शन पर ब्साल जी पिल्कुल शाह को इचला प्रस्ञिं क्या है आपका है अगला प्रश्च यहां से कि भू राजस बशुली एबंभू राजस प्रबंदन के संबंद में जिलाधीस किसके निद्रेशों के अधिनकारी करता है ग्रह विवाग के राजस मंडल के उच्छी नयाले के या फिर पंचैती विवाग के तो सो समझ के आंसर देना यहां से शाब बास अरे यह तो आपके टॉपिक से वह कबर किये जाएंगे जैसे कि आपका राहस्तान करंट अफेस है वो भी उसके अंदर डाला हुआ मिलेगा आपको लगवक आपको 35-40 कुश्चन मिलेंगे इसके अलावा कोई ऐसा एक टॉपिक में रखूंगा हर क्लास के अंदर ताकि उससे भी प्रण हुआ है ऐसे टॉपिक सर्में उठा लिए तो इसे प्रकार से हम इस क्लास को कुछ नया करके आप लोगों के फायदे वाली क्लास सब्साबित करेंगे ठीक है तो सबसाथ होना शाथ होना सब जल्दी से कमेंट बोक्स में डाल दो जल्दी से कमेंट सब साथ हो तभी जाके यह उपाएगा चलो जी या फिर कोई भी आपका अगर सजेशन है कि क्या किया जाए आप लोगों के लिए नया तो वह चीज़ आप कमेंट बॉक्स में डाल दिया करें ताकि आपकी वह चीज़े भी क्या होती रहें रिवाइज होती रहें आपको आता सब कुछ है य क्युश्टर की छैसे साथ हो रही स्ोरी जोगरॉफिक की से साथ हो रही है वहां पर टॉपिक वाइज होगी और साथ सब्सक्राइब घ्रास उतार करेंगे और सारा मिक्सठ cynत गोंने वाला है आप लोगों के लिए और कुछ खास अगला इवेट में में आना सबी का इंतिजार करूंगा वहाँ पर भी तो मिलते हैं नेक्स सेशन में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत